Hello guys, welcome back to Solution Mitra. So आज का हमारा क्वेश्चन है the vector equation of two lines are, और दो में दो हमारी वेक्टर इक्वेशन दे रखी है दो लाइन की, इस प्रकार से आप देख सकते हो। ये हमारी सपोज लाइन एल वन है और इसमें ये हमारी क्या है एल टू है। तो इनकी हमें इक्वेशन वेक्टर इक्वेशन दे रखी है और इसमें थोड़ा छूट गया लिखना। तो हमें हमें क्या करना था कि हमें इनके बीच की शॉर्टेस्ट डिस्टेंस फाइंड करनी थी, हमें इनके बीच की शॉर्टेस्ट डिस्टेंस फाइंड करनी है इन दो लाइन के बीच की। तो सबसे पहले देखिए यहाँ पे आपने जो जन स्टैंडर्ड इक्वेशन पढ़ी है वेक्टर फॉर्म में, वो होती है R equal to A plus lambda B. A और बी क्या होते हैं यहाँ वेक्टर फॉर्म में होते हैं इस प्रकार से। तो यहाँ पे देखो ये जो हमारी इक्वेशन दे रखी है ये इस फॉर्म में तो आपको दिख नहीं रही है, तो पहले हमें क्या करना पड़ेगा, हाँ इन्हें इस स्टैंडर्ड फॉर्म में चेंज करना पड़ेगा, तभी तो हमें ये ए और बी जो वेक्टर हैं वो मिलेंगे। जब वो वेक्टर मिल जाएँगे फिर हम यहाँ पे जो हमारी कंडीशन होती है, चलो मैं बता देता हूँ शॉर्टेस्ट डिस्टेंस निकालने की कंडीशन क्या होती है। जैसे हमारे पास आर वन एक लाइन है, सपोज आर ही है, आर वन ही दिखा दो ना, ये एक लाइन है, इसको इसके जो आ, मतलब जो इसकी वेक्टर फॉर्म है वो है A one plus lambda B one, और are to एक लाइन है उसकी वेक्टर फॉर्म है हमारी A two plus lambda B two. तो जो हमारे इनके बीच की शॉर्टेस्ट डिस्टेंस होती है वो हो जाती है हमारी, क्या हो जाती है, A two minus A one dot B one cross B two, सारे के सारा हो जाता डिवाइड किससे, B one cross B two के मैग्नीट्यूड से। तो ये होती है इनके बीच की शॉर्टेस्ट डिस्टेंस। लेकिन उसके लिए हमें A one B one A two B two ये सारे पता होना चाहिए। तो यहाँ पे तो हम पहचान नहीं पाएँगे ए वन बी वन, क्योंकि यहाँ पे देखो इस फॉर्म में तो हमारी स्टैंडर्ड फॉर्म में तो है ही नहीं इक्वेशन। तो पहले हम स्टैंडर्ड फॉर्म में इनको चेंज करेंगे। तो आपने यहाँ पे देखा हमने क्या किया, पहले जो इक्वेशन थी आर वेक्टर फॉर्म में उसको रीअरेंज किया, ये हमें दे रखी थी। हमने क्या किया, कुछ नहीं किया, जो आई ये यहाँ पे दे रखा है आई कंपोनेंट, इसका दोनों में मल्टीप्लाई किया, जे का दोनों में मल्टीप्लाई किया, के का दोनों में मल्टीप्लाई किया, इस प्रकार से लिखी। फिर यहाँ पे क्या किया, जिनमें टी वाली टी वाली टर्म है ही नहीं जिनमें, उनको एक साथ रखा टी वालों को, और जो बाकी बचे हुए थे उनको एक साथ रखा। अब देखो ये जो हमारी स्टैंडर्ड फॉर्म है उस फॉर्म में चेंज हो चुकी थी, ए प्लस लेमडा बी, यहाँ पे लेमडा की जगह पे क्या है टी एक वेरिएबल है और बी यहाँ पे मिल चुका है वेक्टर, ए वेक्टर मिल चुका है। तो ये हमारा क्या हो जाएगा, इसको मैं ए वन मान लेता हूँ इस लाइन के लिए। ऐसे ही इसको क्या मिलने मान लिया हमने, बी वन मान लिया। ऐसे ही जो दूसरी लाइन है उसमें भी आपने अंदर मल्टीप्लाई किया, थोड़ा सा एस वाले अलग किए, तो ये हमारा क्या मिल गया हमें ए टू मिल गया, और ये हमें क्या मिल गया हमारा बी टू मिल गया। तो अब यहाँ पे देखो ए वन मिल गया आपको, बी वन मिल गया, ए टू मिल गया और बी टू मिल गया, सारे के सारे मिल चुके हैं आपको। अब क्या किया, फाइनली स्टेप क्या करना है शॉर्टेस्ट डिस्टेंस निकालने के लिए, A two minus A one निकालिए, B one cross B two निकालिए, और ये सारे की वैल्यू निकालिए और इसमें पुट कीजिए, बस आपका क्वेश्चन सॉल्व हो गया। तो देखते हैं कैसे होगा वो।
तो यहाँ पे देखिए हमने क्या करना था पहले शॉर्टेस्ट डिस्टेंस निकालने के लिए ये हमारा फॉर्मूला था। ए वन ए टू हमने तो इसमें ये तो कंफर्म कर दिया था कि जो इक्वेशन थी उसमें A one B one A two B two सारे पता कर दिए थे। अब इस शॉर्टेस्ट डिस्टेंस में A two minus A one निकालना है B one cross B two निकालना है और B one cross B two का मैग्नीट्यूड निकालना है। तो सबसे पहले मैंने A two minus A one किया तो ए टू देखो ये वाला थे और ए वन ये वाली थी तो ये इसमें से ये माइनस किया तो आपको पता है आई आई में से आई वाली टर्म जे में से जे वाली टर्म के में से के वाली टर्म घटाना जोड़ना जो भी हो रहा है साइन के अकॉर्डिंग वो किया तो ये जे माइनस फोर के आया। ऐसे ही यहाँ पे हमने B one cross B two करना है तो यहाँ पे देखिए जी ये बी वन है, यहाँ पे देखिए बी वन ये था और बी टू ये था, इनका क्रॉस प्रोडक्ट किया तो ये यहाँ पे इस प्रकार से किया, आई जे के लिखा और जो यहाँ पे हमारा वेक्टर बी वन रहा होगा उसमें आई जे के कोफिशिएंट जो हैं बी टू के जो कोफिशिएंट होंगे बी टू वेक्टर में आई जे के के वो लिखे, इस डिटर्मिनेंट को हमने सॉल्व किया तो हमारे पास क्या आया, ये इस प्रकार से आया two I minus four J minus three K. अब यहाँ पे एक स्टेप और था कि हमें इसका मॉड भी देखना था B one cross B two का डिनोमिनेटर के लिए, तो इसका मॉड कैसे निकालेगा, रूट जो हमारे एक्स सॉरी आई जे के के कंपोनेंट है उनका स्क्वायर करके सम कर दो, तो यहाँ पर कितना आया हमारा रूट ट्वेंटी नाइन आया। और ऊपर क्या था हमारे पास, ऊपर हमारे पास था A two minus A one dot B one cross B two, उनका क्या करना था, इनका क्या करना है, प्रोडक्ट करना है। तो A two minus A one तो हमने यहाँ पे निकाल रखा है, ये देखिए जे माइनस फोर के आया था तो ये मैंने यहाँ पे रखा, और ऐसे ही हमारा B one cross B two ये हमने यहाँ पे निकाला, ये रखा, इन दोनों का क्रॉस प्रोडक्ट किया तो सॉरी डॉट प्रोडक्ट किया। डॉट प्रोडक्ट में क्या करते हैं, आई आई वाले टर्म से आई वाई वाले करो का करो, जे जे से जे वाले का करो, के के से करो के वाले का, बाकी क्या होता है आई I one हो जाता, जे जे वन हो जाता, के के वन हो जाता। वही तो किया मैंने यहाँ पे, यहाँ पे आई की कोई टर्म नहीं है तो जीरो है, तो वो किया इनका डॉट प्रोडक्ट किया तो वो कितना आया मेरे पास आठ आया। तो देखो मुझे A two minus A one dot B one cross B two ये आठ मिल चुका है। ऐसे ही जो हमारा mod of B one cross B two है ये रूट उनतीस मिल चुका है। तो फाइनली शॉर्टेस्ट डिस्टेंस कितनी हो जाएगी हमारी, शॉर्टेस्ट डिस्टेंस कितनी हो जाएगी, यहाँ पे देख लो वैल्यू पुट कर दो, A two minus A one dot B one cross B two कितना मिला हमें, एट मिला था, डिवाइड बाई क्या हो जाएगा B one cross B two का मॉड कितना मिला है, रूट उनतीस मिला है। तो ये हमारे क्या आ गई, शॉर्टेस्ट डिस्टेंस आ गई। तो इस प्रकार से हम क्या कर सकते थे, इस क्वेश्चन को आसानी से सॉल्व कर सकते थे। आई होप आपको वीडियो समझ में आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ चैनल को लाइक से सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि मैं इसी प्रकार का वीडियो बनाने का मोटिवेशन मिलता रहे। तब तक के लिए स्वस्थ रहे, मस्त रहे, धन्यवाद।